नमस्कार, जयतु Bharat GST and other laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
GST Council की तियालीसवीं मीटिंग में यह निर्णय लिया गया था कि विभिन्न प्रकार के GST के रिटर्न फाइल करने में देरी होने पर Late Fee लगाई जाती है, उसकी महत्तम या अधिकतम सीमा भी तय कर देनी चाहिए। सेक्शन 47 यह Late Fee के बारे में सेक्शन है। इसके अंदर जो सेक्शन 37, 38, 39 और सेक्शन 45 इसमें जो रिटर्न फाइल करने होते हैं, सेक्शन 37 आउटवर्ड सप्लाई का रिटर्न है GSTR 1, सेक्शन 38 तो GSTR 2 अभी लागू ही नहीं हुआ है, सेक्शन 39 में GSTR 3B और अन्य कई प्रकार के रिटर्न है, सेक्शन 45 के अंदर फाइनल रिटर्न है। इन पर यदि रिटर्न फाइल करने में देरी हो जाए तो Late Fee 100 रुपीज पर डे के हिसाब से लगती है, यानी यह 100 रुपीज CGST की और 100 रुपीज SGST की, और इसमें मैक्सिमम Late Fee यह अमाउंट 5000 रुपीज की नक्की की गई है। तो 5000 प्लस 5000 10000, यानी Late Fee दो प्रकार से गिनी जाती है, एक तो पर डे के हिसाब से गिननी है और एक महत्तम वह कितनी Late Fee हो सकती है वह गिनना है। इसी प्रकार से जो सेक्शन 44 के अंदर रिटर्न फाइल किया जाता है यानी एनुअल रिटर्न, उसके लिए Late Fee 100 rupees per day और मैक्सिमम उसका क्या सीमा नक्की की है, तो amount calculated at quarter percent of his turnover, जो turnover है उसका चौथाई प्रतिशत नक्की किया गया था। अब जो सेक्शन 128 ऑफ GST एक्ट है उसके अंदर सरकार को यह अधिकार दिया गया है कि वह Late Fee को भी फुल्ली या पार्टली वेव कर सकते हैं, माफ कर सकते हैं, और उसमें वह किसी क्लास ऑफ टैक्स पेयर्स के लिए अलग-अलग तरीके से वो माफी दे सकते हैं। इसी श्रृंखला में अब GSTR 1 में डिलेड फाइलिंग ऑफ रिटर्न के लिए क्या Late Fee है, यह पहले नोटिफिकेशन नंबर 4 ऑफ 2018 से जीएसटीआर वन फ़ाइल करने में डिले हो तो प्रतिदिन का Late Fee पच्चीस रुपया सीजीएसटी का नक्की किया था, अर्थात पच्चीस रुपया सीजीएसटी प्लस पच्चीस रुपया एसजीएसटी पचास रुपया। और जहाँ पर कोई भी आउटवर्ड सप्लाई नहीं है किस, किसी महीने या क्वार्टर में तो वह Late Fee की amount ten rupees plus ten rupees twenty rupees नक्की की थी। यहाँ आप देखेंगे कि पर डे की Late Fee तो कम कर दी थी hundred plus hundred two hundred rupees से घटाकर पचास रुपया या बीस रुपया, लेकिन जो महत्तम पेनल्टी कितनी हो सकती है उसमें कोई कमी इस नोटिफिकेशन से नहीं की थी। वह अब तियालीसवें मीटिंग GST Council के अंदर यह निर्णय लिया गया कि महत्तम पेनल्टी की अमाउंट को भी घटा दिया जाए। इसके लिए अभी एक जून को यह नोटिफिकेशन जारी किया है और इससे महत्तम पेनल्टी की रकम नक्की की गई है, जहाँ पर रजिस्टर्ड पर्सन हुआ है नील आउटवर्ड सप्लाई, जहाँ पर आउटवर्ड सप्लाई नहीं है किसी टैक्स पीरियड में, तो मैक्सिमम पेनल्टी की amount two hundred fifty rupees C G S T plus two hundred fifty rupees S G S T यानी पाँच सौ रुपये की मैक्सिमम पेनल्टी हो सकती है। जो रजिस्टर्ड पर्सन का turnover up to rupees one point five crore है लेकिन आउटवर्ड सप्लाई है, तो उनके लिए मैक्सिमम पेनल्टी की रकम 1000 प्लस 1000 2000 नक्की की गई है। जिन रजिस्टर्ड पर्सन का पिछले साल का एग्रीगेट turnover डेढ़ करोड़ रुपए से ज्यादा था लेकिन पाँच करोड़ रुपए से कम था, तो उनके लिए मैक्सिमम पेनल्टी की अमाउंट 2500 रुपीस सीजीएसटी का और 2500 रुपीस एसजीएसटी का यानी पाँच हजार रुपया है। अब यहाँ पर जिन करदाताओं का एग्रीगेट turnover पिछले साल पाँच करोड़ रुपए से ज्यादा था उनके बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया गया है, तो इसलिए यह मानना होगा कि उन करदाताओं के लिए मैक्सिमम Late Fee की अमाउंट 5000 प्लस 5000 10000 ही रहेगी। इसी प्रकार हम GSTR 3B return के बारे में देखें तो GSTR 3B return के लिए पुराना नोटिफिकेशन नंबर 76 ऑफ 2018 के अंदर जुलाई 2017 से जो Late Fee की अमाउंट थी वह 25 रुपीस पर डे CGST का और 25 रुपीस पर डे SGST का यानी पचास रुपया नक्की किया था। और जहाँ पर टैक्स पेएबल की अमाउंट नील हो वहाँ पर यह पेनल्टी की या Late Fee की रकम दस रुपया प्रतिदिन CGST का और 10 रुपया प्रतिदिन SGST का यह नक्की किया गया था। उसके अलावा भी कुछ पीरियड में यदि GSTR three B return जुलाई 2017 से सितंबर 2018 का फ़ाइल करे तो पूरी Late Fee में से भी माफ़ी दी गई थी। इसी प्रकार अभी भी एमनेस्टी स्कीम डिक्लेयर की गई है, जिसमें जुलाई 2017 से लेकर अप्रैल 2021 तक के GSTR three B return यदि फ़ाइल करना रह गया हो और 1 जून 2021 से 31 अगस्त 2021 के बीच में वह रिटर्न फ़ाइल करें तो एमनेस्टी स्कीम का लाभ ले सकते हैं। तो यह जो पुराना नोटिफिकेशन था उसमें per day late fee GSTR three B के लिए नक्की की गई थी, लेकिन यहाँ पर भी मैक्सिमम अमाउंट रिड्यूस नहीं की गई थी। Maximum amount five thousand rupees C G S T plus five thousand rupees S G S T था। अब यह रकम भी नए नोटिफिकेशन 1 जून 2021 से घटा दी गई है। अलग अलग कैटेगरी के टैक्स पेयर्स के लिए अलग अलग रकम नक्की की गई है। इसमें जहाँ पर टैक्स पेएबल जिस रिटर्न में नील हो तो वहाँ पर यदि delayed filing of GSTR three B return है तो maximum penalty two hundred fifty rupees CGST plus two hundred fifty rupees SGST का हो सकता है, यानी पाँच सौ रुपया मैक्सिमम पेनल्टी। जो रजिस्टर्ड टैक्स पेयर्स का पिछले साल का turnover अप टू 1.5 करोड़ था, उनके लिए GSTR three B की late fee maximum one thousand rupees CGST plus one thousand rupees SGST यानी टू थाउज़ेंड रुपीज होगी। और जिनका turnover पिछले साल डेढ़ करोड़ रुपए से ज़्यादा लेकिन पाँच करोड़ रुपए से कम था, उन करदाताओं के लिए Late Fee दो हज़ार पाँच सौ रुपया CGST प्लस दो हज़ार पाँच सौ रुपया SGST होगा। तो यहाँ पर भी पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा का turnover वाले जो करदाता हैं उनके लिए मैक्सिमम पेनल्टी दस हजार रुपये ही रखी गई है। और ये सभी जो प्रोविजंस हैं यह जून 2021 का महीने का GSTR three B return या जून 2021 को खत्म होने वाले क्वार्टर के रिटर्न से लागू होंगे, पुराने पीरियड के लिए यह लागू नहीं होंगे। GSTR four return annual return है कंपोजिशन टैक्स पेयर्स के लिए। इनके लिए भी पुराना नोटिफिकेशन 73 ऑफ 2017 में डिलेड रिटर्न फाइलिंग की late fee twenty five rupees for every day और जहाँ पर टैक्स पेएबल नहीं था वहाँ टेन रुपीज पर डे था। मैक्सिमम फीस की अमाउंट निश्चित नहीं की गई थी। वह अब नोटिफिकेशन नंबर 21 ऑफ 2021 से Maximum late fee की अमाउंट भी नक्की की गई है। इसमें जहां पर सेंट्रल टैक्स पेएबल नील है वहां पर मैक्सिमम अमाउंट 250 रुपीज है, यानी मैक्सिमम 500 रुपये की अमाउंट होगी। और इसके अलावा के केसेस हैं, अर्थात जहां पर टैक्स पेएबल है वहां पर मैक्सिमम पेनल्टी की अमाउंट 1000 rupees C G S T plus 1000 rupees S G S T की होगी। GSTR 7 जो TDS से रिलेटेड करदाता हैं, खास करके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, उनके लिए पेनल्टी की रकम में पहले पर डे पेनल्टी की रकम में भी कोई छूटछाट नहीं दी गई थी और मैक्सिमम अमाउंट में भी छूटछाट नहीं दी गई थी, उसे भी अब कम कर दिया गया है। यहाँ पर notification number 22 of 2021 central tax दिनांक 1 जून 2021 से पर डे डिले के लिए यदि फॉर्म GSTR 7 भरने में देरी हो तो Late Fee पच्चीस रुपया CGST प्लस पच्चीस रुपया SGST पचास रुपया नक्की कर दिया गया है और maximum late fee form GSTR 7 भरने में देरी के लिए one thousand rupees S G S T plus one thousand rupees C G S T यानी दो हजार रुपया नक्की कर दिया गया है। इसके अलावा भी जो फॉर्म GSTR 5 है नॉन रेसिडेंट टैक्स पेयर्स के लिए या फॉर्म GSTR 6 है इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर के लिए, उसमें भी पर डे की पेनल्टी तो रिड्यूस करने के नोटिफिकेशंस पहले जारी कर दिए गए हैं, लेकिन मैक्सिमम पेनल्टी अभी भी पाँच हजार रुपया CGST प्लस पाँच हजार रुपया SGST है। उनमें भी मुझे लगता है GST Council को और सरकार को ध्यान देना चाहिए और मैक्सिमम पेनल्टी की अमाउंट को थोड़ा कम करना चाहिए।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।